रामलाल और रुद्र देखते हैं कि कारखाने में एक लड़का और एक लड़की अंदर जाते हैं। रामलाल और रुद्र उनको पकड़ने के लिए टीम के साथ अंदर जाने लगते हैं।
हमें ध्यान रखना है कि वो दोनों भागने नहीं चाहिए, इसलिए मैं और रामलाल कारखाने के अंदर जाएँगे और तुम चारों कारखाने को चारों तरफ़ से घेरे रखना और ध्यान रखना कि वो यहाँ से भागने ना पाए। सर, हम अपनी जान लगा देंगे, लेकिन उनको यहाँ से भागने नहीं देंगे। आप बेफिक्र होकर कारखाने के अंदर जाइए।
रामलाल और रुद्र अंदर जाते हैं। उन्हें लड़का और लड़की की बात करने की आवाज़ आती है।
ये पुलिस वाला अपने आप को बहुत तेज समझ रहा था, लेकिन हमारे दिमाग के आगे उसकी एक ना चली। वो हमें पकड़ना तो दूर, हमें देख भी नहीं पाया।
वैसे पुष्पा, तुम्हें मानना तो पड़ेगा, तुमने इस जगह में इतनी टेक्नोलॉजी लगा दी है कि हम आसानी से छुप सकते हैं। पुलिस के हाथ आना तो अब इम्पॉसिबल है।
हाँ लेकिन अब हमारा काम भी ज़्यादा नहीं बचा है, बस दो लोग बचे हैं, जिनसे हमें बदला लेना है, और फिर हम ये सब बंद कर देंगे।
उनकी आवाज़ सुनकर रुद्र कहता है,
रामलाल, अब हम सही ठिकाने पर पहुँच पाए हैं। पुष्पा अंदर ही है, बस हमें अब उसे पकड़कर सबके सामने लेकर आना है। धीरे धीरे आगे बढ़ो।
पुष्पा, तुमने देखा कि वो सब हमारे इस सांड वाली कार के पास तो आ चुके थे, लेकिन इसे चला पाना उनके लिए आसान नहीं था। वो तो समझ भी नहीं पाए कि ये चलता कैसे होगा। बड़ी कमाल की चीज़ बनाई है तुमने पुष्पा।
ये सब उस जमींदार की देन है। अगर वो मेरे परिवार वालों के साथ वो सब ना करता तो आज मैं भी एक शरीफ ज़िंदगी जी रहा होता। लेकिन उसने मेरे परिवार वालों के साथ जो सब किया, उसी ने मुझे इतना मजबूर किया कि मैं खुद को रोक नहीं पाया और एक एक करके सबको मारता जा रहा हूँ। जब तक मेरा बदला पूरा नहीं होगा, मैं रुकने वाला नहीं हूँ।
पुष्पा, उसके बाद तुम आराम से शादी करके अपना घर बसा लेना।
सर, मुझे तो लग रहा है ये दोनों प्रेमी और प्रेमिका हैं। ये लड़की पुष्पा का साथ इसलिए दे रही है क्योंकि वो उससे शादी करना चाह रही है। लेकिन अफसोस इस बात का है कि उनकी ये चाह चाहे ही रह जाएगी। हम इन दोनों को इनकी चाल में कामयाब नहीं होने देंगे।
लेकिन फिर दोनों लड़का और लड़की की आवाज़ आनी बंद हो जाती है। रुद्र और रामलाल कमरे के अंदर आ जाते हैं। वहाँ अब कोई नहीं था।
क्या उन्हें हमारा आने का पता चल गया? वो दोनों यहाँ से फिर से गायब हो गए हैं। आप चिंता ना करें सर, वो दोनों गायब होकर भी कहाँ जाएँगे? बाहर हमारे सिपाही खड़े हैं, वो उनको पकड़ ही लेंगे। लेकिन वो निकले कहाँ से हैं? यहाँ तो कोई दरवाज़ा भी नहीं है। सर, यहाँ पर दरवाज़ा तो ज़रूर होगा, लेकिन हमें दिखाई नहीं दे रहा है। और उस लड़की ने कहा था कि उन्होंने यहाँ पर ऐसा जाल बिछाया है कि पुलिस के लिए उन्हें पकड़ पाना संभव नहीं है। मुझे तो यकीन है कि यहाँ पर कोई ना कोई दरवाज़ा ज़रूर होगा। हम दरवाजे का पता कैसे करेंगे?
रुद्र रामलाल कमरे के चारों तरफ़ देखते हैं।
अपराधी कितना भी शातिर क्यों ना हो, वो कोई ना कोई सुराग छोड़कर ज़रूर जाता है। क्या तुम्हें दरवाज़ा मिल गया, सर? लग तो यही रहा है कि मुझे दरवाज़ा मिल गया है। वो टाइल्स देखो थोड़ी थोड़ी खुली हुई है। इसका मतलब है कि यहाँ से ही कोई दरवाज़ा निकलता है। वो जल्दबाजी में इसे सही से बंद करना भूल गए हैं। आओ, मेरी मदद करो इसे हटाने में।
रुद्र और रामलाल मिलकर टाइल हटाते हैं। साथ में उसके नीचे एक सुरंग थी। रुद्र और रामलाल उसके अंदर चले जाते हैं। उन्हें किसी के दौड़ने की आहट होती है।
रामलाल, तेज़ी से आगे बढ़ो। वो यहाँ से भागने की कोशिश कर रहे हैं। सर, चिंता ना करें, वो कहीं नहीं जा पाएँगे।
दोनों उनका पीछा करते हैं। सुरंग मानो एक रास्ते जितनी बड़ी थी, लड़का और लड़की बाइक पर बैठते हैं और वहाँ से भागने के लिए निकलते हैं। रुद्र उन्हें देख लेता है और गोली चला देता है। गोली पीछे बैठी लड़की के पैर में लगती है। लड़की की चीख निकल जाती है। आह! उसे सुनकर पुष्पा बोला, कुछ नहीं पुष्पा, तुम यहाँ से चले जाओ, मेरी फ़िक्र ना करो।
क्या हुआ?
और वो बाइक से गिर जाती है। पुष्पा ने पीछे मुड़कर देखा तो रुद्र और रामलाल दौड़ते हुए आ रहे थे। वो उस लड़की को वहाँ पर छोड़कर बाइक लेकर निकल जाता है।
रामलाल, तुम इस लड़की को लेकर ऊपर जाओ, मैं उसका पीछा करता हूँ।
रुद्र उसके पीछे चला जाता है। रामलाल लड़की से बोलता है,
तुम लोगों ने हमें बहुत परेशान किया है, लेकिन अब तेरा और पुष्पा का बच पाना नामुमकिन है। जैसे हमने तुझको पकड़ लिया, ऐसे ही हम पुष्पा को भी पकड़ लेंगे।
पुष्पा कोई खेल नहीं है, पुष्पा आग है, तुम उसके करीब भी गए तो जल जाओगे।
रस्सी जल गई, लेकिन बल नहीं गए। अभी भी ऐसी बातें कर रही है, तुझे तो मैं मज़ा चखाता हूँ।
रामलाल लड़की को घसीटता हुआ कारखाने से बाहर लेकर जाने लगता है।
आगे तो रास्ता बंद है, वो बाइक लेकर किधर से गया होगा? मुझे लगता है उस पुष्पा ने दरवाजे को बंद कर दिया है, मुझे वापस चलना चाहिए।
रुद्र वापस आ जाता है। रुद्र को देखकर रामलाल बोला,
क्या हुआ सर? क्या पुष्पा पकड़ा गया या फिर तुमने उसको गोली मार दी है? ऐसा कुछ भी नहीं हुआ रामलाल, उसने एक बार फिर से चाल चली और मुझे सुरंग के अंदर बंद करके चला गया। कोई बात नहीं सर, सर ये लड़की हमें सब कुछ बता देगी, इसको लेकर चलते हैं।
बाहर खड़े सिपाही के पास रामलाल और रुद्र लड़की के साथ आते हैं।
क्या तुमने उसको भागते हुए देखा है? साहब, कारखाने से बाहर तो कोई आया ही नहीं, वो कारखाने के आसपास से ही कहीं निकला है। क्या तुम्हें किसी ओर से बाइक की आवाज़ आई थी? नहीं सर, हमें किसी भी ओर से बाइक की कोई आवाज़ नहीं आई। लगता है ये सुरंग बहुत दूर तक फैली हुई है, पूरे जंगल पर इन्होंने कब्जा किया हुआ है। ऐसा लगता है कि ये बहुत दिनों से इसकी प्लानिंग कर रहे थे। सारी प्लानिंग की पोल खुल जाएगी। इस लड़की को लेकर हवालात में चलते हैं।
रुद्र पहले घायल लड़की को लेकर अस्पताल में जाता है। डॉक्टर लड़की की गोली निकाल देते हैं और रुद्र को जाकर बोलते हैं।
हमने लड़की की गोली निकाल दी है और वो सही सलामत है, तुम उससे बात कर सकते हो।
रुद्र बेड पर लेटी लड़की के पास जाता है।
देखो, अब तुम लोगों का बच पाना बहुत ही मुश्किल है, इसीलिए मैं तुमसे कहता हूँ कि हमें सब कुछ सच बता दो। कानून के हाथों से तुम ज़्यादा दिन तक नहीं भाग पाओगे।
तुम पुष्पा को कभी नहीं पकड़ पाओगे।
पल्लवी अपनी जान दे देगी, लेकिन पुष्पा के बारे में तुम्हें कुछ भी नहीं बताएगी। तब तक रामलाल भी वहाँ पर आ जाता है। उसकी बातें सुनकर रामलाल बोला,
मुझे तो पहले से ही पता था कि ये इतनी आसानी से मुँह नहीं खोलेगी, इसीलिए मैं लेडीज़ पुलिस अपने साथ लेकर आया हूँ। दो चार लगते ही ये सब कुछ बोल देगी। इसको लेकर जेल के अंदर चलते हैं, वहीं पर इससे पूछताछ करेंगे।
रुद्र रामलाल और लेडी पुलिस पल्लवी को लेकर थाने में जाते हैं और उसे जेल के अंदर बंद कर देते हैं। कुछ देर बाद रुद्र लेडी पुलिस को बोलता है,
तुम लोगों को जो करना है करो, जैसे पल्लवी को ट्रीट करना है करो, लेकिन मुझे सच्चाई चाहिए, मुझे पुष्पा का पता चाहिए। मैं और दिन तक इंतज़ार नहीं कर सकता।
सर, आप बिल्कुल चिंता न करें, मैं उससे सच उगलवा कर ही रहूँगी। वो डंडा उठाते हुए बोली, अब इसकी मार से पल्लवी तो क्या, उसकी रूह भी मुझे सच बताने पर मजबूर हो जाएगी। वो जेल में जाती है और देखती है पल्लवी फर्श पर उल्टी लेटी हुई है। ये तेरे बाप का घर नहीं है जो तू आराम से यहाँ पर सो रही है। जल्दी से मुझे सच्चाई बता कि पुष्पा कौन है और वो कहाँ मिलेगा। लेकिन पल्लवी कुछ नहीं बोलती। तब वो जाकर उसे हिलाती है। पल्लवी मर चुकी थी। लेडी पुलिस रुद्र के पास जाती है। सर, पल्लवी तो मर चुकी है। ये सुनकर रुद्र चौंकते हुए बोला,
लेकिन कैसे? वो तो बिल्कुल ठीक थी।
उसके मुँह से झाग आ रहे हैं। मुझे लग रहा है उसने जहर खाया है।
लेकिन उसके पास जहर आया कहाँ से? सर, उसने कहा था कि पल्लवी जान दे देगी, लेकिन पुष्पा के बारे में कुछ नहीं बताएगी। तो ये सब उसकी प्री प्लानिंग थी, ताकि पुष्पा की जानकारी हमें न मिले। इसलिए उसने कुछ बताने से पहले ही जहर खा लिया।
रुद्र पल्लवी को पोस्टमार्टम के लिए भेज देता है।
सर, एक पहलू मिला था पुष्पा तक पहुँचने का, अब वो भी हमारे पास नहीं है। अब बहुत हो गया, चलो चलकर बंगले में चलते हैं और सबको हिरासत में लेते हैं। वहीं से कुछ ना कुछ सुराग ज़रूर मिलेगा।
रुद्र और रामलाल पीटर के बंगले में जाते हैं और चौकीदार को देखकर बोलते हैं।
यहाँ पर जो पहले चौकीदार था वो कहाँ है? हमें उससे कुछ बात करनी है। सर, मेरे अलावा तो यहाँ पर कोई चौकीदार होता ही नहीं है। ये क्या बकवास कर रहे हो तुम? कुछ दिन पहले जब हम लोग यहाँ आए थे तो कोई दूसरा चौकीदार था। सर, कुछ दिन पहले तो हम लोग ही यहाँ पर नहीं थे। हमारी मालकिन शहर से बाहर गई थी तो हम लोग उन्हीं के साथ गए थे। बंगला तो पूरी तरह से खाली था। मुझे तो पहले ही शक था कि पुष्पा ने हमारे साथ कोई चाल चली है, वरना वो इतनी आसानी से हमें अपने बंगले में कैसे आने देता। लेकिन पीटर का इस मामले से क्या लेना देना, ये तो पता करना पड़ेगा ना सर। क्या ये बंगला पीटर के नाम पर है? हाँ सर, ये बंगला हमारे साहब पीटर का है, लेकिन वो तो बहुत साल पहले ही मर चुके हैं। अब तो उनकी बेटी ही हमारे बंगले में रहती है। मैंने उसकी बेटी को देखा है, मुझे उससे मिलना है। सर, मालकिन अंदर ही होंगी, आप जा सकते हैं।
रुद्र और रामलाल बंगले के अंदर जाते हैं। वहाँ पर एक लड़की बैठी हुई थी। वो उन्हें देखकर बोली, आप लोग यहाँ कैसे आए हो?
मैं पुलिस इंस्पेक्टर रुद्र हूँ और हम किलर पुष्पा के बारे में जानकारी लेने के लिए आपके पास आए हैं।
कौन पुष्पा? मैं किसी पुष्पा को नहीं जानती।
तुम कुछ दिन पहले काली कार से इस बंगले के अंदर आई थी, जब मैंने तुम्हें देखा था।
तुम्हें कोई गलतफहमी हुई है। सच्चाई तो यह है कि मैं शहर से बाहर थी और शहर में काली कार की कौन सी कमी है? हो सकता है तुमने किसी और लड़की को देखा हो।
लड़की तो कोई और ही थी, लेकिन वो तुम्हारे बंगले के अंदर आई क्यों थी?
बिना जाने ही कोई किसी के घर क्यों आएगा भला? देखो, अगर जानती हो तो बता दो, क्योंकि गुनाहगार का साथ देने वाला भी गुनाहगार ही होता है।
तुम क्या कह रहे हो? मेरी कुछ समझ में नहीं आ रहा है। मैं तो एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूँ और मैं कंपनी में काम करती हूँ। इससे ज़्यादा मैं तुम्हें कुछ नहीं बता सकती।
सर, चौकीदार ने भी तो हमें यही बताया था कि मालकिन सॉफ्टवेयर इंजीनियर है और एक कंपनी में काम करती है। रामलाल, तुम अभी तक नहीं समझ पाए हो, वो एक चाल थी। ये लड़की सही कह रही है कि उसके बारे में कुछ नहीं जानती होगी। बंगला खाली था, इसलिए मौका देखकर पुष्पा ने हमें गुमराह करने की साजिश रची थी। उसकी सच्चाई का पता तो अब गाँव में ही जाकर चल पाएगा, उसके गाँव चलना होगा। लेकिन सर, जो इतनी सच्चाई छुपाकर चल रहा है, क्या वो गाँव वाली बात उसने सच बताई होगी? तुमने ध्यान से सुना था ना कि लड़का और लड़की आपस में क्या क्या बातें कर रहे थे। किसी जमींदार ने उनके परिवार के साथ कुछ गलत किया, इसीलिए एक सीधा साधा लड़का इतना बड़ा सीरियल किलर बन गया। हमें गाँव तो चलना ही होगा।
रुद्र और रामलाल उस गाँव में जाने लगते हैं। क्या रुद्र पुष्पा के बारे में पता कर पाएगा? क्या पुष्पा के गाँव वाले रुद्र को कुछ बताएँगे? जानने के लिए जुड़े रहिए हमारी कहानी पुष्पा, एक क्राइम स्टोरी के साथ।